सब्सक्राइब कीजिए टेक्नोविक रान चैनल को और बेल आइकन बजाएए आल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए सो फैनली रियल्मी वालों ने अपने रियल्मी 10 4G के अंदर रियल्मी UI 5.0 based on Android 14 का अरली एक्सेस फाम जो है रिलीच किया था और यहाँ पर जिन जिन यूजर ने ये फाम फिल किये और जिसका फाम अप्रूब हुआ उसको यहाँ पर अपडेट देखने को मिल चुका है और इस वीडियो में मैं इस अपडेट का complete detail बताने वाला हूँ दोस्तों जिसमें आपको कौन-कौन से new features देखने को मिलता हैं कौन से new bugs देखने को मिलता हैं साथ ही इसका looks, design वगरा किस type से देखने को मिलता हैं तो यहाँ पर मैं one by one सारे कुछ बताने वाला हूँ तो इसक के वर्जन वगरा चेकाउट कर सकते हैं यहाँ पर आप देखेंगे realme 10 4G का model नंबर RMX 3630 है और साथ ही 14.0.0.81 का new update देखने को मिलता है और इस update का जो size है 5.06 GB का है और यह आपको realme UI 5.0 based on android 14 के update के साथ trial वर्जन आइमिन की early access update देखने को मिल चुका है बात की जाई इस update के बाद इसके android security page की तो यहाँ पर आपको android 14 के update के साथ 5.0 अप्रेल 2024 का latest enhanced android system security देखने को मिलता है इस update के साथ जो की very disappointed है दोस्तो यहाँ पर जून मन्त स्टार्ट हो चुका है और अभी भी अप्रेल आइमिन की 2 मन्त पीछे का security page देखने को मिल रहा है तो यहाँ पर दोस्तो इसका जो system performance है UI है वो आपको काफी smooth और stable देखने को मिलता है काफी fast देखने को मिलता है यहाँ पर दोस्तो जो apps opening, closing, animation, swapping, up, down वगरा जो है काफी fast और smooth देखने को मिलता है यहाँ पर android 13 से compare करेंगे तो यहाँ पर काफी fast और smooth system UI, system performance देखने को मिलत यहis के लाव बात किजा है mu notification panel की यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको कुछ इस टैप से notification panel देखने को मिलता है जो कि आपको पूरे की पूरे old वाला ही notification पेनल देखने को मिलता है यहाँ पर आपको notification पेनल में कोई भी changes देखने को नहीं मिलता है इसके लाओ बात किज़ें अगले changes की तो वो आपको मिलता है दोस्तो setting UI के अंदर यहाँ पर आप जैसे ही setting में जाएंगे यहाँ पर आप देखेंगे आपको पहले की तरह ही इसका icon देखने को मिलता है लेकिन दोस्तों आप गौर से देखेंगे तो आपको यहाँ पर हर एक features और name के बीच में आपको lining देखने को मिल जाता है साथी दोस्तों इसका जो cards वाला option है वो भी छोटा छोटा हो गया है साथी जो features का name और icons है उसको काफी पास पास कर दिया है पहले दोस्तों थोड़ा दूर दूर में रहता था साथी जो lining देखने को मिल रहा है वो यहाँ पर देखने को नहीं मिलता था इस lining के वज़े से दोस दोस्तों features और icons वगरा जो है आर भी better और cool देखने को मिल रहा है साथी दोस्तों किसी-किसी features को एक में attach कर दिया है और उसका name वगरा जो है थोड़ा बहुत change कर दिया है आप देखेंगे पहले कुछी step से setting UI देखने को मिलता था लेकिन realme UI 5.0 के update के बाद आपको कुछी step स setting UI देखने को मिलता है इसके लाओ बात की जाए अगले changes की तो वह आपको मिलता है दोस्तों wallpaper change करने के time पर यहाँ पर दोस्तों अगर आप किसी भी wallpaper को change करते हैं जैसे ही set as wallpaper करके apply करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको कुछ इस टाइप से इसका layout देखने को मिलत है पहले दोस्तों आपको center align में देखने को मिलता था उसको यहाँपर change करके left align कर दिया है जो की काफी cool look देखने को मिलता है पहले से यहाँपर काफी better look देखने को मिल रहा है इसके अलाव बात की जाए अगले change की तो वह आपको मिलता है दोस्तों real me share के अंदर यहाँपर दोस्तों अगर आप किसी को image, video अगरा, file अगरा share करते हैं, तो यहाँ पर आपको new changes देखने को मिलता है, यहाँ पर देखेंगे आपको photo अगरा देखने को मिल जाता है, साथ ही अगर कोई photo अगरा नहीं डाले रहते हैं, उसमें आपको brand का name देखने को मिलता है, साथ ही दोस्तों अगर आपको video या image वगरा send करते हैं, तो वो जैसे ही receive होने के बाद आपको view हो जाता है, पहले दोस्तों view नहीं होता था, इसके लाव बात किज़े अगले changes की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों setting के अंदर, connection and sharing के अंदर, यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको ओ और के का features यहाँ पर add कर दिया है, यह features दोस्तों cloud storage features है, जिसमें आप अपने file data, image वगरा को cloud में store कर सकते हैं, जिसको आप online कहीं से भी use कर सकते हैं, उसके लिए दोस्तों आपको cloud.realme.com में जाना है, उसके बाद आपको आप अपने password ID वगरा डाल कर online कहीं से भी data को use कर सकते हैं, यह features दोस्तों पहले special features के अंदर था, लेकिन आप आपको connection and sharing के अंदर देखने को मिल जाता है, साथ ही यही पर आपको realme share का option देखने को मिल जाता है, पहले यह realme share देखने को नहीं मिलता था, कहीं पर भी, केवाल notification panel में ही देखने को मिलता था, लेकिन अब इसको यहाँ पर show कर दिया है, साथ ही दोस्तों इसमें अगर जाते हैं, तो आपको यहाँ पर turn on 10 minute का option देता है, अगर 10 minute में आप कुछ भी send कर लेते हैं, तो ठीक है, नहीं तो वो automatic बंद हो जाता है, उसके बाद आपको फिर से on करना पड़ेगा, तो यहाँ पर आपको realme share का option 8 कर दिया है, साथ ही दोस्तों यहीं पर ही आपको link to window का new features देखने को मिल जाता है, इसके थुरू दोस्तों आप अपने smartphone को laptop, tablet, PC वगरा में connect कर सकते हैं, इसके लिए दोस्तों आपको Microsoft का account होना जरूरी है, जिससे आप sign in करके call, notification, phone, book, contact वगरा सभी को आप share कर सकते हैं, और उसे आप PC, laptop या tablet वगरा से access कर सकते हैं, साथ दोस्तों इसका tape जो है, आपको notification पेनल में भी देखने को मिल जाता है, आप direct notification पेनल से ही link to window को यूज कर सकते हैं, इसके लाव बात की जगले change की तो वो आपको मिलता हैं दोस्तों, setting के अंदर, wallpaper and style के अंदर, always on display में, यहाँ पर देखेंगे दोस्तों, आपको carbon footprint का new always on display देखने को मिलता है, जिसे आप click करेंगे तो आपको कुछ ही इस type से, team type के यहाँ पर always on display का icon देखने को मिल जाता है, जो कि काफी cool लग रहा है दोस्तों, यह always on display काफी लोगों को पसंद आने वाला है, क्योंकि काफी cool लुक के साथ always on display देखने को मिल रहा है, साथ दोस्तों किसी-किसी user का कुछ-कुछ AOD जो है नहीं चल रहा था, वो भी इस update के बाद आपको proper way में working देखने को मिल रहा है, पर दोस्तों कुछ-कुछ user का कोई-कोई AOD जो है proper way में open नहीं होता था, क्रेस हो जाता था, तो इस update के बाद वो solve हो चुका है, इसके लावा यहाँ पर icon का option देखने को मिल जाता है, जिसे आप click करेंगे तो आपको icon style देखने को मिलता है, जिसमें यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों जो payable वाला option है, उसका जो icon का color है, उसको यहाँ पर और भी better और light कर दिया है, जिससे की यह icons जो है payable वाला, वो काफी better देखने को मिल रहा है, साथ दोस्तों यहाँ पर last में आपको more का option देखने को मिल जाता है, यह basically दोस्तों आपको theme वाले option में ले जाता है, जिसमें आपको काफी सरे icon style के साथ theme देखने को मिल जाता है, जो की दोस्तों paid वाला है, जिसे आप free trial यूज करके 5 मिनट या 10 मिनट के लिए रहता है, यह trial वाला आप यूज कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं, तो यह more वाला option 8 कर दिया है, ताथी font style में देखेंगे तो आपको, जो font style जो है, काफी बड़ा सा देखने को मिल रहा था, उसको काफी पास-पास और छोटा सा कर दिया है, इसके लाव बात की जाए अगले change की तो, वो आपको मिलता हैं दोस्तो, setting के अंदर, home screen and lock screen के अंदर, यहाँ पर निचे साइट देखेंगे, so media player on lock screen, इस features को on करेंगे, और music वगरा play करते हैं, तो आप lock screen में ही, उसको control कर सकते हैं, play कर सकते हैं, song वगरा को next, previous वगरा करना है, तो आप lock screen में ही कर सकते हैं, जो कि पहले नहीं कर सकते थे, और अगर आप इसको आफ करते हैं, तो lock screen में आप music control या media playback को control नहीं कर सकते हैं, तो इस features को on करेंगे, तो आप lock screen में music को control कर सकते हैं, इसीक साथ दोस्तों यही पर आपको lock screen shortcut देखने को मिलता है, जो कि आपके screen lock रहता है, निचिक साइड में आपको छोटा सा दो आइकन देखने को मिलता है, लेट और राइट, उसमें यहाँ पर torch lock screen में जीन, Snapchat और QR code को add कर दिया है, पहले दोस्तों यह option नहीं था, लेकिन Realme UI 5.0 based on Android 14 के update के बाद, आपको torch lock screen में जीन, Snapchat और QR code का option भी देखने को मिल जाता है, इसके अलावब बात की जाए, अगले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तों, setting के अंदर, sound and vibration के अंदर, यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों, जो इसका layout है, वो आपको पूरे-पूरे same देखने को मिलता है, लेकिन आप जैसे ही ringtone या message tone के अंदर जाएंगे, तो यहाँ पर आपको new option देखने को मिलता है, classic theme और equamorphic theme, basically आपको यहाँ पर जाएंगे, तो आपको new ringtone देखने को मिलता है, अब देख सकते हैं, आपको काफी सारे new ringtone देखने को मिल रहा है, जो की काफी अच्छा ringtone देखने को मिलता है, साथ ही अगर आप charging करते हैं, या कुछ delete करते हैं, notification आया रहता है, उसको clear वगरा करते हैं, तो आपको काफी सारे new ringtone देखने को मिलता है, जो ringtone को sound वगरा है, वो काफी अच्छा सुनने को मिलता है, पहले से यहाँ पर ringtone वगरा पूरे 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 चेंज हो चुका है, साथ ही दोस्तों यहाँ पर more sound का option देखने को मिल रहा है, अलग से, जो की पहले haptic वाले option में रहता था, इसको आप अलग-अलग करके, यहाँ पर दो option add कर दिया है, इसके लाओ बात की जागले चेंज की तो, वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, notification and status bar के अंदर, यहाँ पर दोस्तों आपको smart suggestion का features देखने को मिलता है, यह features दोस्तों जनरली करता क्या है, जिस प्रकार always on display में food delivery और music playback का option दिया है, उसी प्रेकार ये दोस्तो आपको Notification Panel, Status Bar, Lock Screen और Always On Display मे Food Delivery और Riding High Link का New Features Add कर दिया है जिसको दोस्तो आप On करेंगे तो आपको Notification Panel, Status Bar, Lock Screen या फिर Always On Display में Food Delivery या Riding High Link का वो आपको सो होगा इसके लाव बात की जगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तो सेटिंग के अंदर, Apps के अंदर यहाँ पर दोस्तो आप App Cloner में जाएंगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे, I mean कि आपके Mobile में जितने भी Apps हैं उसमें से आप पूरे Apps को क्लोन कर सकते हैं पहले दोस्तो यह Limited ही रहता था, लेकिन अब आपको आपके Mobile में जितने भी Apps हैं उसको आप Double Apps कर सकते हैं, Duplicate कर सकते हैं, Clone कर सकते हैं साथ दोस्तो यहाँ पर जो आटो लांच वाला आपसन रहता था, वो भी यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा हैं पहले यह आटो लांच वाले आपसन देखने को मिलता था इसके लाव बात की जाए अगले चेंज की तो, वो आपको मिलता है दोस्तो, Security and Privacy के अंदर यहाँ पर आप गौर से देखेंगे दोस्तो, पहले इस Password and Security और Privacy के अलग से दो आपसन देखने को मिलता था उसको दोनों को Merge करके एक अपसन कर दिया है, Security and Privacy इसमें अगर आप जाएंगे, तो यहाँ पर आपको Scanning Features देखने को मिल जाता है जिसके थिरू आप अपने Security and Privacy को Scan करके, कोन से आपसन में Problem है, या किसको Allow करना है, या नहीं करना है, वो यहाँ पर देखने को मिल जाता है I mean कि जो Security and Privacy है, यह आपको पूरी पूरी Changes देखने को मिलता है पहले दोस्तों, आपको अलग-अलग Tape में देखने को मिलता था, साथ ही Icons वगरा देखने को मिलता था जिसको आप कुछी इस Type से कर दिया है, यहाँ पर आपको कोई भी Icons वगरा देखने को नहीं मिलता है आपको Direct Name देखने को मिलता है अगर आपको password change करना है या face unlock वगर करना है तो आप यहाँ पर security and privacy के अंदर जाकर device unlock में जाएंगे तो यहाँ पर आपको screen lock का option और face and fingerprint का option देखने को मिल जाता है यहाँ से आप change कर सकते हैं साथी नीचे में आपको app lock, hide app, private shape और system cloner का option देखने को मिल जाता है साथी दोस्तों आपको privacy and security को scanning features जो है यहाँ पर आपको notification पैनल में भी icons add कर दिया है यहाँ पर से भी आप security and privacy को scan कर सकते हैं इसके लावा बात की जागले change की तो वो आपको मिलते हैं दोस्तों setting के अंदर battery के section में यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको कुछ ही इस टाइप से battery के option या layout देखने को मिलता है लेकिन दोस्तों आपको smart charging और stop charging at 80% वाला features देखने को मिल जाएगा smart charging जिसे आप on करेंगे तो जो आपका charging habit है उसको यहाँ पर count करके recognize करके आपके charging habit के अनुसार यहाँ पर charging को slow करेगा और proper way में charging को perform करेगा साथी अगर आप stop charging at 80% को on करते हैं तो यह दोस्तों आपको charging proper way में देखने को मिलेगा जो कि आपको 80% के बाद उसके बाद जो charging है वो stop को जाएगा जिस्ते की जो battery का health है वो यहाँ पर proper देखने को मिलेगा जो कि battery health को बचाए रखने में काफी सहायक और मददगार रहेगा इसके लाव बात कीज़े अगले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तों charging animation का यहाँ पर देखेंगे दोस्तों अभी अगर phone को charge में लगाते हैं तो आपको जो animation है वो आपको पूरे पूरे center में देखने को मिलता है इसके लाव बात कीज़े अगले features की तो वो आपको मिलता है दोस्तों camera apps के अंदर यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको कुछ ही स्टाइप से ColorOS 14 Realme UI 5.0 में कुछ ही स्टाइप से आपको camera features या layout देखने को मिलेगा यहाँ पर उपर के side में आप देखेंगे तो आपको screen के size को बड़ा छोटा करने या full screen करने का option देगा उसके नीचे आपको timer का option देखने को मिलता है इसके अलावा थोड़े बड़े toggles में auto HDR, interval और setting का option देखने को मिल जाएगा HDR features को आप जानते ही हैं दोस्तो और interval features या interval shooting का जो features हैं उसको अगर आप on करते हैं तो यहाँ पर आपको कितना shorts चाहिए और कितने second में चाहिए उसको आप decide कर सकते हैं उसके पाद जैसे आप suit button को click करते हैं तो आपको जितना shorts चाहिए रहेगा उतना shorts वो उतने second में click कर देगा तो यह एक काफी अच्छा features है दोस्तो इसके अलावा अगर आप setting में जाते हैं तो आपको अभी old वाला ही setting option देखने को मिलता है इसके अलावा दोस्तो अगर आप नीचे side more option में जाते हैं तो आपको कुछी step से पूरे के पूरे mode देखने को मिलता है और अगर आप edit करना चाहते हैं तो आपको उपर के side में edit option देखने को मिलेगा जैसे ही click करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको काफी cool icon देखने को मिलता है पूरे पूरे squarish design मे देखने को मिलता है जिसे आप hold करके drag करके rearrange कर सकते हैं आप अपने use के अनुसार features को add कर सकते हैं तो कुछी step से आपको camera features देखने को मिल जाता है इसके अलावा बात की जाए अगले change की तो अगर आप lock screen करते हैं और security के लिए pattern के अलावा number या pin यूज करते हैं आपको कुछ इस टैप से dial pad देखने को मिलेगा जो कि पहले से काफी cool देखने को मिल रहे है दोस्तो यह आपको by default android 14 का dial pad देखने को मिल जाएगा इसके अलावा बात की जागले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तो setting के अंदर special features के अंदर smart sidebar में यहाँ पर देखेंगे दोस्तो आपको old वाला ही layout और interface देखने को मिलता है लेकिन यहाँ पर file doc का new features देखने को मिल जाता है इस features के थूर दोस्तो आप अपने image photo video अगरा किसी भी चीज को आप यहाँ पर drag करके रख सकते हैं जिसको यहाँ पर drag and drop करके किसी को भी आप send कर सकते हैं share कर सकते हैं आप देखेंगे smart sidebar म आपको उपर में देखने को मिल रहा है जिसमें आप किसी भी file या image वागरा को यहाँ पर drag करके रख सकते हैं कुछी इस टेप से उसके बाद इसको आप कहीं भी send और share कर सकते हैं साथ ही यहाँ पर show recent file करके option add कर दिया है जो कि smart sidebar में यूज होता है यह भी दोस्तों यहाँ पर अगर आप recent file जो भी यूज किये रहेंगे वो यहाँ पर show होगा जिसे आप drag and drop करके कहीं भी share और send कर सकते हैं इसमें आपको recent में जो भी file वगर एट किये रहेंगे या load किये रहेंगे वो यहाँ पर show होता है इसके अलवा यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको new widgets देखने को मिलता है यह दोस्तों Google वाला widgets है जिसमें आपको date और month वगरा देखने को मिलता है यहाँ पर आप देख सक new color देखने को मिल जाता है उसके बाद दोस्तों आपको transparent देखने को मिलता है जो कि आपको lining बस देखने को मिलेगा आपको पूरे पूरे transparent रहेगा और उसके बाद आपको semi transparent का option देखने को मिलता है जो कि आपको background जो है थोड़ा थोड़ा देखने को मिलता है और यह जो widgets है दोस्तो वाल पेपर की हिसाब से इसका जो टेंपरेचर वाला आइकन देखने को मिल रहा है गोला सा वो वाल पेपर की हिसाब से चेंज हो जाकता है। इसका साथ दोस्तो आपको सेटिंग यू आई के अंदर यहाँ पर आप देखेंगे हर एक कलर में जो भी आपसन या बटन के रूप में जो भी आपसन दिया है उसका जो ब्लू कलर है वो यहाँ पर लाइट देखने को मिल रहा है पहले दोस्तो जो ब्लू कलर रहता था वो थ को मिलता है जो कि पहले से थोड़ा बेटर भी देखने को मिल Rhा था कि दोस्तों इस अपडेट के बाद जो भी pops के बगल में चोटा सब बटन देखने को मिल रहा है वह थोड़ा सब बड़ा देखने को मिल रहा है आप देखेंगे पहले कुछ इस टाइप से छोटा सा और थोड़ा लंबा देखने को मिलता था लेकिन अभी जो लंबाई है उसका छोटा कर दिया है थोड़ा मोटा सा देखने को मिल रहा है आइपोन की तरह जो ऐसी बड़ा बड़ा बटन रहता है उसी प्रकार यहाँ पर किसी भी फीचर्स या फंक्शन के बगल में अन आप करने का बटन है वो थोड़ा बड़ा सा और मोटा सा देखने को मिल रहा है इसके अलाओ बात की जा अगले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तो setting के अंदर निचिक set additional setting के अंदर यहाँ पर आप देखेंगे आपको app language का option देखने को मिलता है पहले दोस्तों यह option नहीं था जिसके अंदर आप जाते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको 15-20 apps देखने को मिल रहा है जिसका language आप यहाँ पर से change कर सकते हैं आपको Hindi में चाहिए या English में चाहिए या और किसी भी language में चाहिए आप यहाँ पर किसी भी apps का language चेंज कर सकते हैं I mean कि यहाँ पर आपको app specific language चेंज करने का option add कर दिया है इसके लग बात की जाए अगले change की तो यहाँ पर दोस्तों इस update के बाद पूरे UI में कहीं कहीं पर आपको bold text, light text देखने को मिल रहा है I mean bold के साथ में जो उसका color है उसको यहाँ पर light कर दिया है चाहे वो setting के अंदर हो या फिर home screen में या फिर lock screen में देखने को मिल रहा है लेकिन आपको bold text देखने को मिल रहा है और अगर दोस्तों इन सभी features को आप अभी use करना चाहते हैं तो मैंने अपने telegram group का link जो है वीडियो के description में add कर दिया है यहाँ पर आप आकर color OS 14, realme UI 5.0 and oxygen OS 14 का apk file install कर सकते हैं लेकिन दोस्तों आप carefully install कीजेगा हो सकते हैं दोस्तों आपको apps increasing issue वगरा देखने को मिल जाए तो इसके लिए आप carefully अपने risk में install कीजेगा तो ए रहा इस update का full review दोस्तों यह update आपको मिला है की नहीं मिला है और अगर मिला है तो कौन-कौन से bugs और new features देखने को मिले अप मुझे comment करके जरूर बताईएगा तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में वीडियो पसंद आया होगा तो like, share, subscribe करना ना भूले मिलते हैं हम next वीडियो में तब तक के लिए goodbye and take care दोस्तों